अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं आपकी उर्दू टीचर ज़ाहिदा मैम हूँ। आज जो बेटा हमारा उन्वान है वो है चीम। चीम से आता है चिड़िया, चीम से चिड़िया, शाबाश।
चीम बेटा जीम के ख़ानदान का हरफ है। हम शाबाश, जैसे हम जीम लिखते हैं वैसे ही है चीम भी, और इसकी शक्ल है बराबर जीम की जैसी, खाली चीम के अंदर तीन नुक्ते हैं। शाबाश, ये जो चीम है ये किस ख़ानदान से है? जीम के ख़ानदान से। इसकी शक्ल बराबर जीम की जैसी है, खाली चीम के अंदर तीन नुक्ते हैं। पहले दो, फिर उप नीचे की तरफ एक। पहले बेटा दो डालने हैं, फिर इनके बीच में नीचे की तरफ एक डालना है। ये है चीम की शक्ल। शाबाश, जैसे हम जीम को बनाते हैं वैसी ही शक्ल चीम को भी है। शाबाश, यहाँ पे थोड़ा, फिर यहाँ पे थोड़ा टेढ़ा लेना है, थोड़ा तिरछी लकीर, फिर यहाँ पे बड़ी लकीर, फिर बेटा ऐसे शाबाश नीम दायरा बनाना है, मगर यहाँ तक पेंसिल लेना है। हमने बेटा पढ़ा चीम से चिड़िया। क्या पढ़ा बेटा? चीम से चिड़िया। शाबाश, चिड़िया आपको पता है, आपने देखा इसको घर में? शाबाश, हम इसको रोज़ देखते हैं घर में। आप इंग्लिश में क्या कहते हैं इसको? वेरी गुड, स्पैरो, है ना ऐसी? शाबाश। चलिए बेटा अब हम यहाँ पे चीम लिखेंगे। चीम के अंदर कितने नुक्ते हैं ये याद रखना है, तीन नुक्ते। अब बेटा देखिए, मैंने यहाँ पे भी चीम लिखा है, यहाँ पे भी चीम लिखा है और यहाँ पे भी चीम लिखा है। तीन नुक्ते इसके अंदर भी हैं, इसके अंदर भी हैं, इसके अंदर भी हैं। आपको याद रखना है जिसके अंदर तीन नुक्ते हैं, हाँ शाबाश, आ, उसको क्या हम कहेंगे अब? उसको हम चीम बोलेंगे। शाबाश, ये याद रखना है। चीम की शक्ल जैसे जीम को होती है वैसी शक्ल चीम को भी है, मगर इसके अंदर तीन नुक्ते हैं, पहले दो फिर नीचे की तरह एक। शाबाश। चलिए बेटा यहाँ पे मैं आपको पहले डॉट्स लाइन में दूंगी। हाँ शाबाश, यह है बेटा डॉट्स लाइन। हाँ आप इनको क्या करोगे, आप इनको मिलाओगे। यहाँ पे पेंसिल लिया, मिलाया इनको, शाबाश, डरने के बगैर। हाँ पेंसिल धीरे धीरे चलाना है, यहाँ पे करो। हाँ जब यहाँ पे लोगे फिर यहाँ पे पेंसिल ऐसे घुमाना है, हाथ घुमाना है, फिर यहाँ तक लेना है। और बीच में से कितने नुक्ते डालोगे, बीच में से डालोगे तीन नुक्ते, पहले दो फिर नीचे की तरह एक। बन गया हमारा चीम। ऐसे ही है ना? वेरी गुड। अब हम बेटा यहाँ पे भी मैं आपको दिखाऊंगी। शाबाश।
यहाँ पे भी बेटा आप इन लाइनों को मिलाओगे। शाबाश। और यहाँ तक ले जाओगे। बीच में से कितने नुक्ते डालोगे? बीच में से तीन नुक्ते डालोगे। वेरी गुड शाबाश। है ना इजी चीम? वेरी गुड मिलाया इन लाइनों को। शाबाश डरने के बगैर। वेरी गुड कितने नुक्ते डालोगे? तीन नुक्ते। शाबाश। अब बेटा, शाबाश। अब मैंने यहाँ पे आप देखिए, इस लाइन पे दो नुक्ते डाले मैंने, यहाँ से यहाँ तक फिर एक हाँ। शाबाश। यहाँ पे पेंसिल लिया, शाबाश, मिलाया इन दो नुक्तों को। अब मिलाओगे तिरछी लकीर से इन नुक्तों को, मिलाया इन दो नुक्तों को। यहाँ पे करो करना है बेटा यहाँ तक हाँ। यहाँ पे करो करोगे इस नुक्ते तक और बीच में डालोगे तीन नुक्ते, बन गया चीम। शाबाश, यहाँ पे मैं और दिखाऊंगी। यह हैं तीन नुक्ते, मिलाया इन तीन नुक्तों को, यहाँ पे बड़ी लकीर, यहाँ पे तिरछी लकीर हाँ। यहाँ पे मैं बेटा एक और नुक्ता डालूंगी, यहाँ पे करोगे नीम दायरा हाँ। शाबाश, बन गया नीम दायरा इस नुक्ते तक। और अंदर कितने नुक्ते डालोगे? तीन नुक्ते। वेरी गुड इन नुक्तों को मिलाओगे, शाबाश। यहाँ पे कितने नुक्ते डालोगे? तीन नुक्ते, पहले एक, फिर दो, फिर तीसरा, शाबाश। अब बेटा मैं आपको और एक ये दिखाऊंगी मेथड हाँ। आप पहले नीम दायरा बनाते हो, यहाँ तक लेना है, फिर यहाँ पे ऐसे करते हो ना, शाबाश, और नीचे तीन नुक्ता, इसके अंदर कितने नुक्ते? तीन नुक्ते, शाबाश। बन गया चीम। यहाँ पे आप अच्छे से फिर लिखोगे दो लाइनों में, शाबाश, ऐसे यहाँ पे आप अच्छे से लिखोगे, शाबाश। दो लाइनों में चीम बन गया आपका चीम, और लाइन के नीचे नहीं जाओगे। असल में आपको बेटा इन दो लाइनों में लिखना होता है। ये मैंने आपको दिखाया कि कैसे लिखते हैं, कैसे आप घर में प्रैक्टिस करोगे। आप बिल्कुल ऐसे लिखोगे जैसे मैंने ये लिखा है। वेरी गुड। ये था बेटा हमारा आज का उन्वान चीम। मुझे उम्मीद है आपको अच्छे से समझ आया होगा, और ये भी आप लोगों को अच्छे से समझ आया होगा कि चीम के अंदर तीन नुक्ते हैं, और इसकी शक्ल भी याद रखोगे और इसके नुक्ते भी याद रखोगे। अल्लाह हाफिज़।